So hey guys, this is Aman Datrwal. आज वीडियो में बात कर रहे होंगे the largest IIT IIT Kharagpur के बारे में। और इस वीडियो को बनाने में आईआईटी केजीबी के काफी सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने हमारी हेल्प की है, जो कि आपको वहां के हॉस्टल, मेस और वहां के कल्चर के बारे में बता रहे होंगे। साथ में जितनी भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है ये सारी पहले वेरीफाई कराई गई है आईआईटी केजीबी के स्टूडेंट्स द्वारा। तो हमने यार अपना बेस्ट ट्राई किया है कि आपको जो इन्फॉर्मेशन मिले वो बेस्ट एक्यूरेट हो। साथ में यार यहाँ से जो व्यक्ति निकले हैं, जो जायंट्स इस कॉलेज से निकले हैं, चाहे गूगल के सुंदर पिचाई की हम बात करें या आपके दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल की बात करें, उन सबको बारे में। और इंजीनियरिंग कॉलेजेस को यार सुंदर कहा जाता है क्योंकि यार उनके कैंपस काफी बड़े होते हैं और बड़े का मतलब यूजुअली होता है डेढ़ सौ एकड़, दो सौ एकड़, तीन सौ, आईआईटी दिल्ली चार सौ एकड़। पर जब हम खड़गपुर की बात करते हैं, ये कॉलेज नहीं अपने आप में एक छोटा शहर है वेस्ट बंगाल के अंदर, ये है दो हज़ार एक सौ एकड़। इतना बड़ा कैंपस है कि लोगों को यहाँ पे साइकिल यूज करनी पड़ती है एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए। यहाँ पे कॉलेज के अंदर आपकी बसेस चल रही होती हैं। और जनाब इसके ऊपर नेटफ्लिक्स पे एक बहुत अच्छी सीरीज भी बन रखी है जिसका नाम है एल्मा मैटर्स। वहां उसकी बात करने से पहले यार गूगल के सुंदर पिचाई हो गए, आपके चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल हो गए, चाहे आपके जीतू भैया हो गए या टीवीएफ के फाउंडर हो गए। साथ में अगर आप ब्लॉगिंग की बात करें तो फ्लाइंग बीस्ट, और अगर कॉमेडी में देखें तो बिस्वा, ये सभी आपके यार IIT Kharagpur के स्टूडेंट्स रह चुके हैं। आप प्लेसमेंट्स की बात करोगे काफी अच्छा प्लेसमेंट्स है, 65 लाख आपका हाईएस्ट पैकेज गया है डोमेस्टिक, और अगर हम एवरेज की बात करें तो करीबन 15 लाख का पैकेज है। और आपको as a student in fact मुझे भी ऐसा लगता था कि शायद आईआईटीज की सबसे अच्छी बात है कि यार वहां का प्लेसमेंट कितना है। प्लेसमेंट तो है ही यार, उससे ज्यादा है कि वो कल्चर आपको क्या प्रोवाइड कर रहा है। और कल्चर में सिर्फ ये नहीं कि आपके सीनियर्स के क्या साथ रिलेशनशिप है, साथ में ये कि आपको एंटरप्रेन्योरशिप का रिसर्च फैसिलिटीज, कैंपस जो इतना मैग्निफिसेंट है, वो सारी चीजें यहाँ पे देखने को मिल रही होती हैं।
Your experience with placements depends on what path you want to follow. So if you want to go into software development or finance or data analytics or um, consulting, then there are plenty of opportunities for you. Uh, if you want to go into core, then uh, I think there is still progress to be made from the campus in terms of the opportunities that are available to students as well as the process involved. Uh, the we have two um, student media bodies, the Scholars Avenue and Awaz, which do a really good job of collecting the data from the placement processes and presenting it well in terms of um, department-wise placement statistics and uh, which companies come to hire and things like that. So I think you can check out their Facebook page or their website to know more about the placement process. Uh, apart from sitting for placements, uh, there are students who opt for higher studies and uh, research and a career in academia. And although these students don't form the majority, and sometimes it seems like uh, the campus culture discourages it, the trend is changing. And you know there are student-led initiatives such as reading groups, which are trying to uh, encourage students to consider these as uh, possible career paths.
Top recruiters की अगर बात करें तो सारी जो बड़ी टेक कंपनीज हैं, नॉन टेक कंपनीज हैं, वो यहाँ पे आ रही होती हैं, कोर की कंपनीज आ रही होती हैं। अगर आप एल्मा मैटर्स देखोगे यार, जो कि नेटफ्लिक्स के ऊपर है, तो वहां पे IIT Kharagpur के स्टूडेंट्स की जो लाइफ है उसको काफी अंदर से देखा गया है, आपको दिखाया गया है रियलिटी। तो यार टेक और नॉन टेक में तो काफी अच्छा है, पर कोर सिर्फ IIT Kharagpur नहीं, ऑल इंडिया का यार ये अभी हाल है कि कोर में थोड़ी कंपनियां कम आती हैं, पैकेजेस थोड़े कम होते हैं। तो अगर किसी की कोर ब्रांचेस भी होती हैं कि भाई कोई केमिकल के अंदर है, कोई सिविल के अंदर है, कोई मैकेनिकल के अंदर है, कोई एग्रीकल्चर के अंदर है, कोई एरोस्पेस के अंदर है, तो वो सारे व्यक्ति भी टेक की पढ़ाई साथ में कर रहे होते हैं, क्योंकि इंडस्ट्री आज के दिन टेक ज्यादा डिमांड कर रहा है, तो कोर वाले भी वहां की प्लेसमेंट साथ में ले रहे होते हैं। अगर हम इंक्यूबेटर की बात करें, इंक्यूबेटर क्या होता है? ये वो जगह है यार जो कि कॉलेज आपको प्रोवाइड करता है जिसमें आप अपना स्टार्टअप बिल्ड कर सकते हो, आपको हेल्प करता है, आपको फाइनेंसेस दे रहा होगा, आपको एक कमरा दे रहा होगा जिसमें बैठ के आप अपने टीममेट्स के साथ एक कंपनी को शुरुआत कर सकते हैं। आपको मौके दे रहा होगा जहां पे आपको वीसीज के सामने यार मिलने का मौका मिलेगा, जिनसे आप फंडिंग उठा सकते हैं, आपके कॉन्टैक्ट्स बन रहे होंगे। आईआईटी का यार सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट ये है, आईआईटीज और आईआईएम्स के बारे में ये कहा जाता है कि जब भी यार आपको एक स्टार्टअप स्टार्ट करना होता है तो आपको फंडिंग चाहिए होती है, और फंडिंग के लिए आपको कॉन्टैक्ट्स चाहिए कि जो आपके अंदर सीड फंडिंग कर सकें। और आईआईटीज और आईआईएम स्टूडेंट्स के पास वो होते हैं, क्योंकि यहां से सबसे ज्यादा एंटरप्रेन्योर्स निकल रहे होते हैं। अगर हम यार इधर देखें, आ, मैं आगे बात कराता हूं, इनकी जो एंटरप्रेन्योरशिप सेल है ये काफी सारे इवेंट्स ऑर्गेनाइज करती है। ये छह यार आपके मेजर इवेंट्स हैं जो कि हमने यहाँ पे लिख रखे हैं, और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो स्पेशल अगर हम बोलें वो है जेस ग्लोबल। ये जेस यार क्या है? This is the global entrepreneurship summit. इसके अंदर ये इंडिया का लार्जेस्ट स्टूडेंट लेवल यार आपका एंटरप्रेन्योरशिप समिट है। यहाँ पे आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है काफी सारे वीसीज के सामने अपने आप को पिच करने की, स्टूडेंट्स को एक्सपोजर मिलता है, अच्छा यार स्टार्टअप क्या होता है, एक बहुत अच्छा माहौल इन्होंने बना रखा होता है, एक तरह से आप फेस्ट इसे कह सकते हैं। Uh, these startups provide college students a unique opportunity to work with them as a full-time employees. या ये आप पढ़ सकते हो, मैं पॉज कर दूंगा, सारी इंफॉर्मेशन काफी ढूंढ ढूंढ के हर बच्चे से पुख्ता करके बताई गई है। ज्यादा समय ना लूं इसलिए मैं थोड़ा सा आपका जल्दी जा रहा हूं। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये पीडीएफ मिल जाएगी। एडमिशन की बात करें, 75% यार आपके बारहवीं में होने चाहिए या फिर आप टॉप 20 परसेंटाइल में हो, जोसा इसकी काउंसलिंग कर रहा होता है। और अगर आप या जनाब बीटेक में आपका यहाँ पे मौका नहीं मिला, क्योंकि सीटें बहुत ज्यादा कम होती हैं जनाब, पर सपना सबका होता है यहाँ पे जाने का, तो आप अपना एमएससी में स्टार्ट कर सकते हैं। जैम काफी बच्चे होते हैं जिनका बीएससी डीयू से कर रहे हैं और किसी कॉलेज से कर रहे हैं और अपना आईआईटी के थ्रू अपनी एमएससी कर रहे होते हैं। आप गेट एग्जाम के थ्रू एमटेक एंड पीएचडी बाद में कर सकते हैं, सीड का एग्जाम है, तो ये सब भी आप देख सकते हो। आप आर्किटेक्चर में जाते हो तो जे का जो पेपर टू है आर्किटेक्चर वाला वो भी इसमें है। सीट मैट्रिक्स की अगर हम बात करें जनाब, opening rank, closing rank, closing rank काफी हाई होंगी ऑब्वियसली, आपकी IIT Kharagpur है। लास्ट अगर क्लोजिंग रैंक देखें तो ये करीबन आपकी आएगी शायद आठ हज़ार यहाँ पे और एग्रीकल्चर में आनी चाहिए। इसमें यार एक तो होता है फीमेल के कैटेगरी के लिए एक आपका कोटा बना रखा होता है और एक होता है जेंडर न्यूट्रल। तो फीमेल में आपकी कट ऑफ थोड़ी आपको ज्यादा दिखेगी। तो यार यहाँ पे आपको बीटेक का फोर ईयर प्रोग्राम भी मिलेगा और साथ में अच्छी बात यह है कि यहाँ पे आप देख रहे हो एरोस्पेस इंजीनियरिंग। एरोस्पेस इंजीनियरिंग आपके सारे कॉलेजेस, सारी आईआईटीज आपको प्रोवाइड नहीं कर रही होती, क्योंकि इसके लिए काफी बड़ा एक जगह चाहिए होता है और IIT Kharagpur के पास जगह की कमी है नहीं, तो इन्होंने एरोस्पेस इंजीनियरिंग काफी अच्छी तरीके से करा रखी है। काफी प्राइवेट कॉलेज भी यार, यार निकाल देते हैं एरोस्पेस इंजीनियरिंग, पर वहां का इतना दमदार नहीं होता जितना IIT Kharagpur का नाम यहाँ पे माना गया है। और आपको साथ में अगर हम देखें यार तो बीटेक फोर ईयर के साथ आपका बीआर्क तो फाइव ईयर का है एंड बीटेक प्लस एमटेक आपको ड्यूअल डिग्री भी मिलती है। इसके सिनेरियो में आपकी कट ऑफ है वो थोड़ी और नीचे जा रही होती है और आपको फाइव ईयर कोर्स के अंदर एडमिशन मिल रहा होता है। सभी के अंदर यार ये है ओपनिंग एंड क्लोजिंग रैंक, आप वीडियो पॉज करके देख सकते हैं। अब IIT Kharagpur की बात करते हैं यार, रिसर्च अपॉर्चुनिटी काफी ज्यादा मिल रही होंगी, चाहे हम दिल्ली की बात करें, बॉम्बे की बात करें या खड़गपुर की बात करें। इनके अंदर यार ऐसी लेबोरेटरीज हैं जिनके अंदर करोड़ों रुपए यार लग रखे होते हैं इक्विपमेंट्स के ऊपर, और इतना ज्यादा एक्सपोजर शायद ही कोई दूसरा इंजीनियरिंग कॉलेज आपको दे रहा होगा। करीबन थर्टी एट लेबोरेटरीज हैं, इन सब का नाम यहां पर दे रखा है। मैं यार जब काफी बार इंजीनियरिंग कॉलेजेस में जाता हूं तो बच्चे हैं वो कभी-कभी इंटरेस्टेड नहीं, कभी प्रोफेसर्स को ही नहीं पता क्या पढ़ा रहे होते हैं, और कभी-कभी क्या है कि इक्विपमेंट्स ही नहीं होते। जैसे कि आप फ्लूइड लैब में जा रहे हो और पता चला फ्लूइड लैब में लिक्विड ही नहीं है, ठीक है, ऐसे ऐसे सिनेरियो भी देखे गए हैं। पर यहाँ पे जब हम IIT Kharagpur की बात करते हैं, इधर की जो फैकल्टीज हैं यार ये हाईली हाईली क्वालिफाइड हैं। इनफैक्ट काफी सारे रिसर्च प्रोजेक्ट हैं उनके अंदर ये इन्वॉल्व होती हैं। थ्रू आउट इंडिया जितने भी बच्चे हैं, चाहे एनआईटीज के हो गए, ट्रिपल आईटीज के हो गए या लोअर कॉलेजेस के हो गए, वो इन फैकल्टीज के साथ प्रोफेसर्स के अंडर प्रोजेक्ट करना चाहते हैं, रिसर्च पेपर लिखना चाहते हैं। और चाहे आप यार खुद IIT Kharagpur के ना हो तो आप कोशिश करो अपने फर्स्ट सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर के अंदर जो आपके नंबर हैं वो अच्छे आए, और आप अपने सेकंड ईयर या थर्ड ईयर के अंदर इन्हें ईमेल कर सकते हो, कॉन्टैक्ट कर सकते हो वेबसाइट के माध्यम से कि सर मैं आपके अंडर प्रोजेक्ट करना चाहता हूं। तो अगर आपके नंबर अच्छे हैं, ठीक है, तो वो आपको यार हो सकता है कंसिडर कर रहे हो, ठीक है, आपने ऑलरेडी उनकी फील्ड में थोड़ा बहुत छोटा मोटा कोई काम कर रखा है तो वो आपको अपने अंडर अलाउ कर देंगे काम करने के लिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें यार काफी सारी स्कॉलरशिप्स है, और स्कॉलरशिप्स बहुत ही सारी है, मैं हर एक को बताते बताते थक जाऊंगा। यहाँ पे यार काफी सारी आपकी कॉर्पोरेट्स हैं, थर्ड पार्टीज हैं जो कि फंड करती हैं, मेरिट कम बेसिस भी आपको मिल रहा होता है। चाहे आपके यार घर में पास बिल्कुल भी पैसा ना हो, आपको बिल्कुल नहीं सोचना मैं इतनी महंगी फीस कैसे दूंगा, आपको प्रॉपर एजुकेशन लोन मिल रहा होगा और प्लेसमेंट की तो टेंशन आपको लेनी है ही नहीं, वो आप सारा आराम से इजीली चुका दोगे। तो ये फॉरेन कंपनीज एजेंसीज हैं वो भी आपको यार यहाँ पे स्कॉलरशिप दे रही होती हैं। करीबन हजार बच्चों को IIT Kharagpur के अंदर फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलती है कॉर्पोरेट एजेंसीज और बाकी थर्ड पार्टी द्वारा। साथ में यार करीबन हजार ही बच्चे हैं जिन्हें मेरिट कम स्कॉलरशिप भी मिल रही होती है। साथ में अगर आपको बैंक लोन जैसी सुविधा चाहिए तो बैंक कॉलेज के अंदर ही काफी सारे बैंक खोल रखे हैं जो कि आपको एजुकेशन लोन दे रहे होंगे। तो टेंशन लेना ही नहीं है आपको किस प्रकार से हम दे रहे हैं। हॉस्टल की अगर हम बात करें जनाब, बहुत बड़ा कैंपस है, जो बच्चे हैं सारे के सारे हॉस्टल कैंपस के अंदर रह रहे होते हैं। कैंपस जो दो हज़ार एक सौ एकड़ का है, इसके बाहर यार इतनी ज्यादा लाइवली चीजें नहीं हो रही होती। अगर इनफैक्ट हम नियरेस्ट सिटी की बात करें तो कोलकाता है जो कि करीबन एक सौ सड़सठ किलोमीटर दूर है।
तो पर आपकी ये अपने आप में एक स्मॉल सिटी और सारी सुविधा आपको मिल रही होती है। हॉस्टल यार करीबन पंद्रह बॉयज हॉस्टल हैं, पांच गर्ल्स हॉस्टल हैं, दो जनरल हॉस्टल्स आपको दे रखे हैं। शुरुआत के फर्स्ट सेकंड ईयर में यार आपके ट्विन शेयरिंग या ट्रिपल शेयरिंग रूम होंगे। फिर जैसे ही आप थोड़े सीनियर हो जाते हो तो आपको सिंगल रूम मिलना स्टार्ट हो जाता है। और यार यहाँ पे एक हॉल कल्चर काफी ज्यादा फेमस है और उस हॉल कल्चर के बारे में अगर आप जानना चाहें तो यूट्यूब पे काफी ज्यादा देख सकते हैं, कोरा पे आप काफी ज्यादा पढ़ सकते हैं।
Now coming to the hostel part, uh, generally from the sec after from the third year onwards, we get single room. In your first and second year, you have to stay at triple sharing or four sharing room. So it's good, it's spacious. You have your each almirah, all those things, bed, table, chair, and uh, LAN port and all those things. Uh, for the talking about the cleanness part, like uh, your rooms are cleaned once in a week, and uh, you have your attached balcony over here. Uh, the room are spacious. Uh, talking about the bathroom, like you don't have attached bathroom, <laughs> there's common bathroom. You have to sometimes stand in line over there. But uh, the best part of it is the bathrooms are cleaned regularly, uh, like every day. So it's good. And uh,
Furniture में वही आपका bed, chair, study table, cupboard, internet, वैसे इन चीज़ों से फर्क नहीं पड़ता। मतलब कोई भी ऐसा बच्चा नहीं होगा जो बोलेगा अरे मुझे IIT Kharagpur का खाना अच्छा नहीं लग रहा मेस का, इसलिए मैं जाना नहीं चाहूंगा। ये बस फॉर्मेलिटी के लिए आपको यार ये सारी चीज़ें यहाँ पे करी गई हैं। अगर कर्फ्यू टाइमिंग की बात करें, हाँ कर्फ्यू टाइमिंग है, जैसे आईआईटी बॉम्बे के अंदर यार ऐसा कोई कर्फ्यू टाइमिंग ही नहीं था और लड़कियां लड़के चाहे कोई भी हो वो अपना कैंपस में घूम सकते थे। यहाँ पे भी आप घूम सकते हो, बस बोलने के लिए स्ट्रिक्ट टाइमिंग बताया, बाकी बच्चों ने कहा आप घूम सकते हैं कैंपस के अंदर, काफ़ी शानदार कैंपस है। आ, ये यार आपका मेस फूड है, मुझे नहीं लगता मेस फूड ये काफ़ी सब्जेक्टिव है, बाकी मैंने बच्चों से पूछ के भी यहाँ पे आपको क्लिप्स थोड़ी सी मिल रही होंगी।
And there are three, uh, residential halls for UG girls, um, MT Hall, SNVH, and SNIG. Uh, regarding the rooms, in the first year in SNIG and in MT Hall, uh, people have to share, uh, rooms with three people to a room. In SNVH, you usually have two people to a room, and, um, the space isn't that much. It's just enough for three people to, uh, you know, just adjust and, uh, you know, stay together. But from the, uh, senior years, you're allotted either a double sharing room or a single room. So there are those options later on. So, uh, most host, I think, um, all our halls have a curfew time, but this isn't, uh, followed too strictly. The campus is a pretty safe place for girls, and many people like to, uh, you know, just go for walks around 2.2 at night or just hang out with their friends at night, and nothing really stops them from doing that. So even, even though there is a curfew, it's not strictly implemented. And if you happen to come late to your hall, you just have to sign in a hall register.
और कितनी सारी यार कैंटीन्स होती हैं। इनफैक्ट आप बाहर जाओगे, रिजर्वेशन की बात करें वही जनरल रिजर्वेशन है जो सरकार ने प्रोवाइड कर रखा है। लाइब्रेरी, भाई साहब लाइब्रेरी की अगर बात करें तो इंडिया की one of the largest library है IIT Kharagpur की, तीन लाख से ज्यादा किताबें हैं और करीबन सौ जनरल मैगजीन्स हैं जिनका सब्सक्रिप्शन आपके पास हर दिन आ रहा होता है। पूरे यार एयर कंडीशनड है, पूरे टाइम खुली रहती है। आप इसमें जाके जितनी किताबें पढ़ना चाहें उतनी पढ़ सकते हैं। मेस की अगर बात करें, वही ब्रेकफास्ट लंच डिनर आपको मिल रहा होगा। वेज नॉन वेज दोनों चीज़ें कवर्ड हैं, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि काफ़ी कॉलेजेस होते हैं जहाँ पे नॉन वेज नहीं कराया जाता है, स्पेशली नॉर्थ इंडिया के अंदर। यहाँ पे आपको वेज नॉन वेज दोनों चीज़ें सर्व हो रही होंगी। और कुछ फेस्टिवल्स होते हैं, प्लस आपके फ्राइडेज जो होते हैं उस टाइम यार आपको मीठा खाना खिलाया जाता है, अच्छी चीज़ें खिलाई जाती है। अब आप सोचोगे भैया मीठे खाने को इतना क्या हो, जब आप हॉस्टलर बनोगे ना तब आपको पता चलेगा कि जिस दिन गुलाब जामुन मिलते हैं या जिस दिन छोले भटूरे बनते हैं वो दिन कितने स्पेशल होते हैं, ठीक है। और जो ऑलरेडी जानते हैं वो नीचे कमेंट सेक्शन में अपना एक्सपीरियंस जरूर बताएं।
At IIT KGP, we call hostels as hall. So coming to the mess part, uh, uh, the food and its quality, it really depends on which hall you are staying at IIT Kharagpur. Uh, uh, talking about the food, like we have 4 meals a day, uh, starting from breakfast, lunch, snacks and dinner. For the non-veg peeps, also here we have chicken, fish, egg curry, which is generally served twice a week. Uh, uh, talking about the quality and taste, like it's, it's good, it's really good. <laughs> Talking about the night canteens, uh, there are numerous night canteens and, uh, which serve really high quality of food, and they are exceptional. There are some exceptional canteens which serve, which serve really tasty food and good food. Actually, they are the lifesaver for the night owls over here, and the food we get at subsidized rates. So <laughs> it's like a cheap way of throwing party at our batches.
Fest की अगर बात करें तो हर कॉलेज की तरह यार यहाँ पे एक कल्चरल फेस्ट है जिसको स्प्रिंग फेस्ट भी बोला जाता है, टेक फेस्ट है, प्लस आपकी ई समिट है यहाँ पर, जहाँ पे यार एंटरप्रेन्योरशिप के रिगार्डिंग आपके जब मैंने आपको दिखाया, जैसे पीछे जेस वगैरह की हम बात कर रहे थे, इल्यूमिनेशन, ये यार दिवाली के दौरान ये एक फेस्टिवल बनाते हैं, काफी सारी लाइटों को यूज करके बड़ा सुंदर सुंदर, मैं भी आपको फोटोज दिखा रहा हूँ। स्प्रिंग फेस्ट यार वही कल्चरल फेस्ट है, आ, सारे यार बड़े सेलिब्रिटीज इस दौरान आ रहे होते हैं, डांस की परफॉर्मेंस होती है, ड्रामेटिक्स की होती है, सारे कॉलेजेस आते हैं, कंपीट करते हैं, खाने के स्टॉल्स लगते हैं। 3 से 4-5 दिनों का ऐसा एक इवेंट होता है, माहौल होता है, पूरे कॉलेज को सुंदर कर दिया जाता है और हर व्यक्ति सेलिब्रेट कर रहा होता है इसे। आ, फिर यार आपका ये टेक्नो मैनेजमेंट फेस्ट है क्षितिज, और इंडिया का लार्जेस्ट फेस्ट है of its kind in all of Asia. अरे वाह, सिर्फ इंडिया का नहीं एशिया का सबसे बड़ा है। Huge amount of prize money, prize money यार आपको मिलता है, एक होता है प्राइज मनी जो मिलता है, ठीक है, जैसे अगर आप अच्छे कॉलेजेस के अंदर जाओगे तो आपको प्राइज मनी जो होगा वो मिलेगा। काफ़ी बार ऐसा भी होता है कॉलेज ने प्राइज मनी दिखा रखा है, ठीक है, और प्राइज मनी मिलता नहीं है, तो एटलीस्ट यहाँ पे आपको वो चीज़ नहीं मिल रही होगी। इल्यूमिनेशन की अगर हम बात करें जनाब, तो ये कुछ इस प्रकार का फेस्टिवल दिवाली के दौरान मनाया जाता है। बच्चे हैं ना, uh, सुंदर सुंदर डिज़ाइन बना रहे होते हैं और ओनली एट IIT Kharagpur ये यहाँ की स्पेशलिटी है और बच्चे काफ़ी ज़्यादा इंजॉय करते हैं इसे। मैं आपको दोबारा बोलूँगा, एल्मा मैटर्स आप अगर if possible ज़रूर देखें।
स्पोर्ट्स की अगर बात करें तो अपने आप में एक छोटा शहर है जनाब, सब कुछ मिलेगा आपको। आपको तैरना है, आपको भागना है, आपको बैडमिंटन खेलना है, बास्केटबॉल खेलना है, फुटबॉल खेलना है, लॉन टेनिस में आपको सिंथेटिक ग्राउंड मिल रहे होंगे, volleyball, table tennis, hockey, squash. और अगर कोई नया आप अपना गेम ईजाद कर लेते हो तो उसके लिए भी आपको प्लॉट काट के दे देंगे, इतनी बड़ा कैंपस है इनका, ठीक है। Hang out places dear IIT Kharagpur, तो यार ये कैफे डे, सबवे वगैरह हैं, पर अगर आप वैसे देखोगे तो खड़गपुर के बाहर ज़्यादा आपको घूमने को नहीं मिलेगा, ठीक है। नियरेस्ट सिटी जो है वो यहाँ पे लिख भी रखा है इन्होंने, कोलकाता 167 किलोमीटर दूर है।
In places to hang out, so there are a lot of good eateries in our uh, college, and the campus is a huge campus. It's a really beautiful campus, so there's a lot to explore there. Uh, there is a old architecture building which is apparently haunted, so if you want, you can check it out at <laughs> night.
और फीस की अगर बात करें तो यार ये कुछ इस प्रकार से है, पर आपके पास अगर चाहे फाइनेंशियल पावर नहीं भी है तब भी आप एजुकेशन लोन वगैरह उठा सकते हैं, इजीली आपको मिल जाएगा। ये यार दोबारा स्टूडेंट क्लब्स हैं, स्टूडेंट क्लब्स मतलब सोसाइटी, एक ड्रामेटिक सोसाइटी, एक डांस सोसाइटी, फोटोग्राफी सोसाइटी, इस प्रकार से क्विज सोसाइटी, बहुत सारे सोसाइटीज आप खुली हुई हैं। फिर भी कोई बच गई हो तो आप जाके वहां पे बना लेना, दोबारा आपको ये प्लॉट काट के दे देंगे, ठीक है। अब गैलरी की बात करें तो ये कुछ सारी फोटोज यार हमने लगा रखी हैं। IIT Kharagpur या आईआईटी बॉम्बे या आईआईटी दिल्ली, ये जो टॉप आईआईटीज हैं, सिर्फ आईआईटीज नहीं, हम एनआईटीज और ट्रिपल आईटीज को भी आने वाले समय में कवर कर रहे होंगे। काफ़ी सारे ट्रिपल आईटीज ऑलरेडी कवर्ड हैं जिन्हें आप जाके देख सकते हो। आ, ये यार हाँ, काफ़ी बच्चे इसमें कोशिश करते हैं घुसने की, एक ट्राई मारते हैं। और अगर आपको यूँ है कि यार देखो यार कॉलेज हाँ आपको एक बहुत अच्छा एक्सपोजर देगा, बहुत अच्छी प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटी देगा, पर चाहे आपका tier two, tier three, N I T, triple I Ts, इन कॉलेजेस के अंदर भी एडमिशन हुआ है, दिल छोटा मत करना, ठीक है। आ, दो साल की रेस नहीं होती, ये चालीस साल की रेस है। आई होप आप अपनी ज़िंदगी में बचे हुए आने वाले टाइम में हसल मारो, बहुत ही शानदार करो, एम फॉर द बेस्ट, अभी रुकना मत, ठीक है। अपना कर्व आप ऊपर लेके जाते रहें। तब तक के लिए love you all, see ya, take care. और अगर गलती से यार हमने फुल कोशिश करी, कोई भी स्टैट्स गलत ना हो, आ, बच्चों से चेक भी करवाया, सारी चीज़ें करी, फिर भी हो गया हो तो आ, मैं सॉरी मांगना चाहूँगा उसके लिए। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ आपको नेक्स्ट कॉलेज कौन सा चाहिए। काफ़ी सारे लाइन पे लाइन पीछे लगी पड़ी है जो हमने ऑलरेडी बना लिए हैं। तब तक के लिए bye bye, take care, see ya.